एक हारा हुआ इंसान किसी की जीत बर्दाश्त नहीं कर सकता। गूँगी गुड़िया ने बाप की कुर्सी छीन ली, गूँगी गुड़िया बोलने लगी है। आपातकाल देश के लोकतंत्र में काला धब्बा। India is Indira, Indira is India. Pandit Jawaharlal Nehru के साथ इंदिरा गांधी के संबंध, ये कुछ हाइलाइट्स आपको बता रहे हैं जो कि इमरजेंसी फिल्म के ट्रेलर में दिखाई देते हैं, कुछ डायलॉग्स हैं जो कि सुनाई देते हैं। इमरजेंसी फिल्म जिसको लेकर लोगों के अंदर काफी उत्सुकता थी कि जब ये रिलीज होगी तो इसे देखा जाएगा और समझा जाएगा कि जब इमरजेंसी लगाई गई थी इंदिरा गांधी के कार्यकाल के दौरान उस वक्त कैसे हालात बने थे और क्या कारण थे कि इमरजेंसी लगाई गई थी। लेकिन एक अजीब सा ट्विस्ट आ गया कि इसे censor board की तरफ से अभी रोक दिया गया है। हाल ही में kangana ranaut ने अपने आ, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट किया, वीडियो साझा किया, जिसमें उन्होंने इस बात की जानकारी दी है कि उनकी फिल्म पर अभी censor board ने मंजूरी नहीं दी है, रोक लगा दी गई है और इस वजह से फिल्म का रिलीज हो पाना अभी थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। आप ये देखिए, kangana ranaut की पर्सनैलिटी किसी से छुपी नहीं है। कोविड के टाइम से खास तौर पर जब सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर हुआ करता था, उस वक्त उनकी, उनका यहाँ तक कि जो अकाउंट था वो फ्रीज भी कर दिया गया था, बंद कर दिया गया था। उनके बयानों के चलते, उनके तंज और उन जिस तरीके से वो लगातार पार्टियों पर निशाना साधती हैं, किसी भी बड़े मुद्दे पर कुछ भी बोल देती हैं, उसको लेकर हमेशा भी सुर्खियों में रहती हैं। हाल ही में, हाल ही में बीजेपी की तरफ से उन्होंने हिमाचल में मंडी सीट से चुनाव लड़ा, वो जीत कर आई, सांसद बनी, लोकसभा पहुँची। अब kangana ranaut को ये समझना होगा कि वो कोई एक्ट्रेस बस नहीं है, वो बहुत खास हैं क्योंकि वो मंडी से सांसद भी हैं, एक बहुत बड़ी संख्या का प्रतिनिधित्व करती हैं संसद में। लेकिन देखना ये है कि कंगना की फिल्म इमरजेंसी क्या रिएक्ट, रिएक्शन देती है, किस तरीके के इस वक्त हालात बनते हैं समाज में, क्योंकि ऐसा माना जा रहा था कि जब ये फिल्म रिलीज होगी तो उसमें फायदा बीजेपी को होगा और कांग्रेस की छवि कहीं ना कहीं धूमिल होगी, यानी कि खराब होगी। कंगना ने ये सोचा भी नहीं होगा कि कंगना की फिल्म को, इमरजेंसी को इस तरीके से रोका भी जा सकता है। आपने देखा होगा कि जब भी कोई फिल्म आती है तो उसके प्रमोशन के लिए जगह-जगह एक्टर्स जाते हैं, एक्टर जाते हैं, प्रोड्यूसर्स जाते हैं, टीवी पे आते हैं, टीवी चैनल में आते हैं, अपनी फिल्म का प्रमोशन करते हैं। लेकिन उनकी इस फिल्म को लेकर जिस तरीके से विवाद जुड़ा है, उसके बाद अब ये माना जा रहा है कि हो सकता है कि फिल्म की रिलीज लेट हो या फिर हो भी ना, क्योंकि पहले तो ये भी कहा जा रहा था कि बीजेपी से सांसद हैं कंगना, फिल्म की रिलीज डेट जो 6 सितंबर दी गई है वो रिलीज हो जाएगी, लेकिन censor board की मंजूरी ना होना, उसके बाद से कई सारे सवाल अब खड़े होने लगे हैं। kangana ranaut को धमकियां मिली हैं, उनका ये कहना है अपने वीडियो के माध्यम से। kangana ranaut अभी हाल ही में आ, किसान आंदोलन को लेकर दिए गए बयान की आग थमी भी नहीं थी, बीजेपी डैमेज कंट्रोल करने में जुटी हुई थी और एक बार फिर कंगना ने जातिगत जनगणना को लेकर सवाल खड़े कर दिए। उनका यह कहना है कि जातिगत जनगणना होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। kangana ranaut ने कहा कि जातिगत जनगणना नहीं होनी चाहिए, साफ तौर पर उन्होंने कह दिया। जैसा कि आपको मालूम है कि संसद में इस वक्त जातिगत जनगणना को लेकर लगातार विपक्ष आवाज बुलंद कर रहा है, लेकिन सत्ता पक्ष की तरफ से कभी भी ये नहीं कहा गया है कि जातिगत जनगणना नहीं होगी। अब जब किसान आंदोलन का मुद्दा उठा था, उस पर उनका बयान आया था, तभी शीर्ष नेतृत्व ने उनको बुलाया और उनको समझाया कि पार्टी लाइन से हटकर आपके बयान बिल्कुल भी सही नहीं है, अनुशासन में रहना होगा। और ऐसा माना जा रहा था कि kangana ranaut शायद अब ऐसे कोई भी बयान नहीं देंगी जो पार्टी की लाइन से हटकर होंगे, पार्टी ट्रैक से हटकर होंगे। लेकिन एक बार फिर से जातिगत जनगणना को लेकर वो खुले तौर पर सभी जो टीवी चैनल हैं जो वो जा रही debates में, उनमें कह रही हैं कि जातिगत जनगणना नहीं होनी चाहिए। हाल ही में तो उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान ये भी कह दिया था कि जाति किसी की नहीं होती, मेरे आसपास जो लोग काम करते हैं मैं उनकी कभी जाति नहीं पूछती हूँ। उनका ये भी कहना है कि क्योंकि ये कहा गया कि जो दलित वर्ग है वो काफी पिछड़ा हुआ है और उनको आगे लाने के लिए जातिगत जनगणना की मांग होनी चाहिए, तो उनका ये भी कहना था कि पिछड़ी हुई सिर्फ महिलाएं हैं, महिलाओं के लिए जात, महिलाओं की जात होती है क्योंकि महिलाएं पिछड़ी हुई हैं। और ऐसे उनके कुछ बयान जो कि शायद समझ से परे भी थे खुद उन लोगों के लिए जो सामने उनको सुन भी रहे थे, जिन दर्शकों ने उनको सुना टीवी चैनल्स पर या फिर और भी कुछ आ, सोशल मीडिया के माध्यम से, वो भी आश्चर्य थे कि kangana ranaut जो कि इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रही हैं, वो जातिगत जनगणना को लेकर दलितों को, दलितों के सामने वो सीधे तौर पर महिलाओं को रख रही हैं। और उनका ये भी कहना है कि जो महिलाएं हैं वही एक बड़ी जाति है जो कि काफी पिछड़ी हुई है और उनको आगे आना चाहिए। इस तरीके के बयान kangana ranaut के बहुत हास्यास्पद भी कई बार हो जाते हैं और कई बार सोचने के लिए मजबूर कर देते हैं कि इतनी बड़ी एक्ट्रेस, मंडी से सांसद और अच्छे खासे वोटों के साथ जीत कर आई है वो, और इस तरीके के बयान अब अभी भी, हालांकि पार्टी ने उन्हें कई बार समझाया है कि इस तरीके के बयान बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे, लेकिन उसके बावजूद kangana ranaut की जो आ, तुरंत कुछ भी कह देने की एक नीति चली आई है उस पर वो अभी भी कायम है।
उनके खिलाफ एक वीडियो जारी किया गया है जिसमें आपको नाम बता दें, एक तो है विकी थॉमस सिंह, जिनका ये कहना है कि अगर इमरजेंसी, इमरजेंसी फिल्म आती है तो सिख समुदाय को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा और अगर ये फिल्म आती है और इस, इसमें किसी भी तरीके का कुछ गलत दिखाया जाता है तो जाहिर सी बात है जिस तरीके का हश्र उन्नीस, उन्नीस सौ पचहत्तर में इमरजेंसी के बाद जो इंदिरा गांधी का हुआ था वही हश्र इनका होगा। इस तरीके के बयान है, सोशल मीडिया पर खुले तौर पर धमकाया जा रहा है। दूसरा एक शख्स है जो कि चप्पलों से पिटाई की बात कर रहा है। तीसरा एजाज खान है, जिसे सब लोग जानते हैं, जो कि, अ, रियलिटी शोज में जा चुका है और उसने बोला कि मैं तो ये फिल्म देखने ही नहीं जाऊंगा। चौथा शख्स जो कि इसका पुरजोर विरोध कर रहा है, यानी कि जो आग है वो पंजाब, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, यहाँ तक कि तेलंगाना तक भी पहुंची है। तेलंगाना में भी इस फिल्म का विरोध हो रहा है कि अगर ये फिल्म लगी तो मुंबई में भी इसको नहीं देखा जाएगा, तेलंगाना में भी इसको नहीं देखा जाएगा, पुरजोर इसका विरोध किया जाएगा और भारी उपद्रव होने के आसार बनेंगे अगर ये फिल्म ला-, अ, रिलीज होती है तो। सिख समुदाय ने इस फिल्म को लेकर काफी विरोध जताया। शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का कहना है कि इसमें भिंडरावाला, सिख समाज और साथ ही इनकी सही तस्वीर नहीं दिखाई जा रही है। ट्रेलर के माध्यम से ऐसा पता चलता है और इस वजह से इस फिल्म को रिलीज नहीं होना चाहिए या फिर जो इनके खिलाफ जिस तरीके के दृश्य हैं उनको या तो हटा देना चाहिए। अब kangana ranaut ने अपने वीडियो के माध्यम से ये भी बताया कि अगर हम भिंडरावाले के खिलाफ नहीं दिखा रहे हैं, उनको लेकर नहीं दिखाएंगे, सिख समाज को लेकर नहीं दिखाएंगे, इमरजेंसी जो आपातकाल लागू किया गया था उसको लेकर नहीं दिखाएंगे, तो फिल्म में हम क्या दिखाएंगे? और उन्होंने ये भी बोला कि उनको बहुत आश्चर्य लग रहा है, ये बहुत अजीब समय है, विश्वास नहीं हो रहा है। कहा जा रहा है कि विमेन से मत दिखाइए, तो आखिरकार फिल्म में क्या दिखाएं? हालांकि कंगना ने कभी सोचा भी नहीं होगा कि सत्ता में काबिज पार्टी और उसी पार्टी से बीजेपी की सांसद मंडी से kangana ranaut की फिल्म को censor board से मंजूरी नहीं मिलेगी। और एक थोड़ा चौंकाने वाली बात यह भी है कि कंग-, kangana ranaut जितने भी इंटरव्यूज में जा रही हैं, फिल्म का प्रमोशन वो बराबर कर रही हैं। उनका ये कहना है कि 6 सितंबर को फिल्म रिलीज होगी, आप सभी देखने जाइए और जानिए कि आपातकाल के दौरान कैसे हालात बने थे और उस दौरान इंदिरा गांधी जी ने कैसे सख्त कदम उठाए और आपातकाल लागू करने के बाद कैसे कैसे लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ा, कैसी स्थितियां बनी, वो भी वो बता रही हैं, विज्ञापन कर रही हैं। और दूसरी तरफ censor board से मंजूरी भी नहीं है। आपका इस पूरे टॉपिक को लेकर क्या राय है, आपकी क्या सोच है, आप क्या सोचते हैं इमरजेंसी फिल्म को लेकर, इसे लागू होना चाहिए नहीं होना चाहिए? क्योंकि kangana ranaut के कुछ बयान, चाहे वो जातिगत जनगणना को लेकर हो, चाहे वो, अ, किसान आंदोलन को लेकर हो, चाहे वो 2014 में असली आज़ादी मिली इसको लेकर हो, लेकिन अब कंगना को ये सोचना होगा कि वो एक बहुत बड़े दायित्व को संभाल रही हैं, बहुत बड़ा वो पद संभाल रही हैं, मंडी से वो बीजेपी के सांसद हैं। अब उनको सोच समझकर किसी भी तरीके के बयान देने होंगे। खास तौर पर बीजेपी ने पहले स्पष्ट कर दिया कि इस तरीके की कोई भी बयान बर्दाश्त नहीं होंगे, क्योंकि बीजेपी पार्टी अनुशासन की पार्टी और जितने भी उसमें नेता, जितने भी लीडर हैं, वो सब अनुशासन में रहकर ही अपने बयान देते हैं। जातिगत जनगणना का बयान kangana ranaut के ऊपर खुद भारी पड़ता हुआ नजर आ रहा है। और दूसरी तरफ सिख समाज, ईसाई समाज भी इसका विरोध कर रहा है और इनका ये कहना है कि इनकी छवि खराब हो जाएगी, इनको काफी नुकसान पहुंचेगा अगर इस फिल्म में उनके खिलाफ कुछ भी दिखाया जाता है, और इस वजह से विरोध प्रदर्शन शुरू हुआ है और censor board ने इसको अभी मंजूरी नहीं दे दी है। देखना यह है कि इमरजेंसी फिल्म को censor board मंजूरी देता है या नहीं देता है। आपकी क्या राय है जरूर बताइए। बाकी तमाम खबरों के लिए आप नेटवर्क की टीम के साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।